हेलो एवरीवन, सो इस वीडियो में हम बात करेंगे अपने बजट 2024-25 के अगले टॉपिक के। हमने कई सारे छोटे-छोटे वीडियो आप लोगों को दिया है, अ, बजट 2024-25 के सीरीज़ में, और डेफिनेटली वो सारे वीडियो आपके लिए बहुत, अ, यूजफुल हुए होंगे और आगे भी एग्जाम में आपके लिए काम आएंगे। अब इसमें दो तीन वीडियो और मैं दूंगा आप लोगों को, जिसमें कि हम जो भी प्रोविजंस किए गए हैं उनकी बातें कंप्लीट करेंगे, है ना। तो पिछले वीडियो में हमने बात की थी फोर फोकस एरिया, पार्ट ए के जो पार्ट हम चल रहे थे, हमने फोर फोकस एरिया जो कि, अ, गरीब, महिलाएं, युवा और अन्नदाता, यानी poor, women, youth and farmers, इन सब के बारे में बात हमने कर ली। स्कीम की नहीं, गवर्नमेंट ने बताया कि हमने क्या-क्या अचीव किया है, उस बारे में बात हमने की। अब जो है इसके आगे जो टॉपिक गिवन है आपके और जो प्रोविजंस है, उसमें पहला है स्ट्रेटजी फॉर अमृतकाल, यानी अमृतकाल के लिए बताया था मैंने, जो कि 75 इंडिया एट 75 से लेकर के इंडिया एट 100, यानी कि 2022 से लेकर के 2047 तक जब हमारा आज़ादी का 100 ईयर पूरा होगा, उस समय के बीच में हमें क्या स्ट्रेटजी अचीव करना है, उसमें अमृतकाल की क्या रणनीति होगी, क्या स्ट्रेटजी होगी। फिर मैं कहूँगा जो हिंदी मीडियम स्टूडेंट्स हैं वो अपना कॉपी पेन लेकर बैठे वो टिक करते रहेंगे। सबसे पहले बात की गई है सस्टेनेबल डेवलपमेंट की, समावेश, अ, संपोषणीय विकास की या सतत विकास की। ये हमने विकास हमें करना है, लेकिन किस कीमत पर, हमें प्रकृति, पर्यावरण और आने वाली पीढ़ी को ध्यान में रख करके। हमें सिर्फ विकास इसलिए नहीं करना है कि हम विकास करना है, हमें प्रकृति का, पर्यावरण का ध्यान रखना है और आने वाली पीढ़ी का भी ध्यान रखना है। और इसके लिए गवर्नमेंट ने कुछ टारगेट सेट किए हैं, हमें क्या-क्या करना है। पहला टारगेट है commitment to meet net zero by 2070। Net zero का मतलब क्या होता है कि जो ग्रीन हाउस गैसेज हैं, जो पोल्यूशन ज़्यादा करते हैं हमारे इन्वायरमेंट को, उसको या तो जीरो कर देना है या जीरो के बिल्कुल नज़दीक लाना है। कब तक? 2070 तक, है ना। और इसके लिए गवर्नमेंट ने कहा है कि लगभग 10.1 ट्रिलियन डॉलर, करीब 10 लाख करोड़ रुपए खर्चे आएंगे। किसमें खर्चे आएंगे? तो इसके लिए क्या करना होगा आपको, ज़्यादा उत्सर्जन ना हो, ज़्यादा ग्रीन हाउस गैसेज ना आए, इसके लिए क्या करना होगा आपको? निश्चित तौर पर इलेक्ट्रिक व्हीकल्स आ रहे हैं, सोलर पैनल का यूज हो रहा है, सोलर एनर्जी का यूज हो रहा है, विंड एनर्जी का यूज हो रहा है, इन सब के लिए खर्चा करना पड़ेगा। पेट्रोल, जो बाकी अदर्स जो है, डीजल्स, ये सब चीज़ें जो हैं ये ज़्यादा इजली अवेलेबल हैं, इनको आप इंपोर्ट कर लेते हैं, उत्पादन कर लेते हैं। लेकिन अगर आप ज़्यादा ऐसे सोर्सेज का यूज़ करेंगे जो कि इन्वायरमेंट फ्रेंडली हो, जो पर्यावरण हितैषी हो, तो निश्चित तौर पर उनके लिए गवर्नमेंट को खर्चे करने पड़ेंगे। लोग अपने दम पे चीज़ों को नहीं कर सकते हैं। तो अगर आप इलेक्ट्रिक व्हीकल्स लेते हैं, आप सोलर पैनल लगाते हैं, तो निश्चित तौर पे गवर्नमेंट उसको सब्सिडी देगी। इन सभी चीज़ों में बहुत ज़्यादा पैसे की खर्चे आएंगे, इसीलिए गवर्नमेंट ने कहा है कि 2070 तक हम इस टारगेट को पूरा कर लेंगे। क्या कहा गया इसमें? Viability gap funding for wind energy.
पवन ऊर्जा, इसमें बड़े संभावनाएं हैं। पवन ऊर्जा से, पवन से हम ऊर्जा निकालते हैं और उसके लिए गवर्नमेंट को बड़े-बड़े प्लांट लगाने होंगे, उसमें गवर्नमेंट फंडिंग करेंगे। प्राइवेट और गवर्नमेंट सेक्टर जब बीच के फंडिंग करते हैं तो उसे वायबिलिटी गैप फंडिंग कहा जाता है। ये अलग से जब मैं पढ़ाता हूँ पीपी मॉडल वगैरह, वहाँ पे इसको बताया हूँ मैं। Setting up coal gasification and liquefaction capacity. Coal का जो ज़्यादा हम लोग यूज करते हैं, कोल डेफिनेटली इन्वायरमेंट को बहुत डैमेज करता है, स्मोक काफ़ी निकलते हैं, धुआं काफ़ी आता है, इसलिए बहुत ज़्यादा नुकसान होता है, उसको हमें कम करना है। Phased mandatory blending of CNG, PNG and compressed biogas, है ना। सो सीएनजी, पीएनजी डेफिनेटली ये सब चीज़ें जो हैं पेट्रोल डीजल की तुलना में ये कम पोल्यूशन करती हैं। दिल्ली वगैरह में सारी बसें सीएनजी पे हैं, PNG pipeline, natural gases घर में सप्लाई हो गई है, तो कहीं ना कहीं ये चीज़ें जो हैं इन्वायरमेंट के लिए काफ़ी फ्रेंडली होती हैं और इनको हमें और ठीक करना है। Financial assistance for procurement of biomass aggregation machinery, ऐसे जो भी मशीनरी होंगे जो बायोगैस बायोमास जनरेट करेंगे उनके लिए गवर्नमेंट जो है उनको फाइनेंशियल असिस्टेंस प्रोवाइड करेगी। इसके बाद कहा गया इसमें रूफ टॉप सोलराइजेशन, यानी घर की छतों पर हम लोग सोलर पैनल लगाने के लिए भी गवर्नमेंट कह रही है कि हम आपको सब्सिडी देंगे और इसके लिए up to 300 units of free electricity per month for 1 crore households, इतना तक आपको फ्री मिलेगा। और इसके लिए छतों पर पैनल लगाने के लिए, सोलर पैनल लगाने के लिए भी गवर्नमेंट क्या करेगी, आपको सब्सिडी दे रही है। Adoption of e buses for public transport, e buses मतलब इलेक्ट्रिक व्हीकल्स जो इलेक्ट्रिसिटी पे चलेंगी और उनमें डेफिनेटली पोल्यूशन बिल्कुल जीरो होता है, सब पोल्यूशन, सिर्फ धुआं का स्मोक का नहीं, एयर पोल्यूशन नहीं, नॉइज पोल्यूशन भी। आप देखेंगे दिल्ली में इलेक्ट्रिक व्हीकल चल रही है, बाकी शहरों में, तमाम शहरों में स्कूटी, स्कूटर, कार भी आ गए हैं, उनका साउंड जो है वो भी बहुत कम है, यानी नॉइज पोल्यूशन बहुत कम करती हैं। तो कई टाइप के पोल्यूशन कम होंगे इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के आने से, है ना। Strengthening e vehicle ecosystem by supporting manufacture and charging, जो मैन्युफैक्चर होंगे उनको गवर्नमेंट दे रही है सब्सिडी। अभी टेस्ला का चल रहा है इशू, अपने कंट्री में टेस्ला इलेक्ट्रिक व्हीकल्स लगा रहा है इंडिया में। चार्जिंग पॉइंट भी बनेंगे उसके लिए। अब petrol pump, traditional petrol pump जो है वो कम हो जाएंगे। पहले सीएनजी के पंप आए, देश के कई शहरों में सीएनजी के पंप लग गए हैं। अब इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को चार्ज करने के लिए भी हम चार्जिंग पॉइंट लगाने के लिए गवर्नमेंट कह रही है, उसके लिए गवर्नमेंट सब्सिडी, सपोर्ट, फाइनेंशियल करेगी। New scheme for bio manufacture and bio foundry to be launched to support the environment friendly alternatives. Bio manufacturing और बायो फाउंड्री ये क्या है? ये डेफिनेटली जब भी गवर्नमेंट जो है ज़्यादा आजकल बायो डिग्रेडेबल जो सब्सटेंस हैं उनके प्रोडक्शन पे बात कर रही है। जैसे प्लास्टिक वगैरह क्या है, ये रिसाइकल नहीं हो पाता है, इन्वायरमेंट को बहुत डैमेज करता है। तो बायो मैन्युफैक्चरिंग प्रोडक्ट जो हैं, बायो मैन्युफैक्चर वो होते हैं जो कि इन्वायरमेंट फ्रेंडली होते हैं और उनका इन्वायरमेंट पे निगेटिव कम होता है। इसलिए इसमें biodegradable polymers, bioplastic, bio agri inputs, ये सारे ऐसी चीज़ें होंगी जो बायो, बायो फाउंड्री किसको कहते हैं, जहाँ पे प्रोड्यूस होगा क्या चीज़, बायो आइटम्स, बायो प्लास्टिक, वैसा प्लास्टिक जो कि इन्वायरमेंट फ्रेंडली होगा, जो खत्म हो जल्दी हो जाएगा। बायो एग्री, एग्रीकल्चर इनपुट्स वगैरह, क्योंकि सब में ऐसी चीज़ें होती हैं जो कि इन्वायरमेंट के लिए डेंजरस होता है, हानिकारक होता है। तो गवर्नमेंट इन चीज़ों की बात कर रही है, यानी इनको भी हम सपोर्ट कर रहे हैं जिससे कि हमारा economy में और इन्वायरमेंट में सब चीज़ों को फ़ायदा होगा, है ना। तो प्रोडक्शन होगा तो economy को फ़ायदा होगा और इन्वायरमेंट बचेगा, पोल्यूशन कम होगा तो हमारे इन्वायरमेंट को फ़ायदा होगा, है ना। तो ये इनिशिएटिव लिए गए। इसके बाद Infrastructure पर बात की गई है। देखो, किसी भी कंट्री के डेवलपमेंट में इंफ्रा का बड़ा इंपॉर्टेंट रोल होता है, और अगर इंफ्रा आपके यहाँ बेटर नहीं है तो डेफिनेटली आपके यहाँ इन्वेस्टमेंट नहीं आएगा, आपके यहाँ कितनी भी एक्टिविटीज़ जो economics रिलेटेड है वो सही से नहीं हो पाएगी। तो लगातार Infrastructure में इन्वेस्टमेंट की नीड है, इसलिए गवर्नमेंट हमेशा चाहती है कि इंफ्रा को बेटर किया जाए, और इसलिए गवर्नमेंट इस बजट में भी कुछ चीज़ें बताई है कि हमने इंफ्रा पर क्या-क्या काम किया है, हम क्या-क्या करेंगे इसके बारे में कम बताया गया है, हमने क्या-क्या किया, अचीवमेंट हमारा क्या है, हमने क्या-क्या सक्सेस अचीव किया है, उस पर गवर्नमेंट ने बातें की है। तो पहला किया गया है implementation of three major railway, three major railway corridor programme under the PM Gati Shakti to improve logistic efficiency and reduce cost. PM Gati Shakti ये प्रोग्राम आया था थर्टीन्थ अक्टूबर 2021 को। इसमें क्या है कि ये, अ, जोनल और जो भी देश में जहाँ जहाँ है कनेक्टिविटी इंक्रीज करना, रेलवे का, रोडवेज का कनेक्टिविटी इंक्रीज करना, है ना। और कनेक्टिविटी जितनी इंक्रीज होगी उतना ही ज़्यादा आसानी से इजली गुड मूवमेंट हो गया, सामान वस्तुओं का, सेवाओं का एक जगह दूसरे जगह पर ज़्यादा उनका, आ, ट्रांसफ़र होगा, सेल परचेज होगा तो बढ़ेगा। तो इसलिए गवर्नमेंट ने पीएम गति शक्ति के थ्रू थ्री मेजर रेलवे कॉरिडोर बनाने की बात की है, और इससे डेफिनेटली हमारा लॉजिस्टिक एफिशिएंसी जो है बढ़ेगा, यानी सामानों को एक जगह से दूसरे जगह पहुंचाने की जो प्रक्रिया है वो तेज होगी।
अगला है promotion of foreign investment by bilateral investment treaties to be negotiated. Foreign investment, किसी भी कंट्री के ग्रोथ में, किसी भी कंट्री के डेवलपमेंट में फॉरेन इन्वेस्टमेंट का बड़ा इंपॉर्टेंस रोल है और इसलिए गवर्नमेंट ने लगातार जो है बायलैटरल ट्रीटी किया है, द्विपक्षीय संबंध किए हैं, जिससे कि विदेशी निवेश देश में बढ़े। विदेशी निवेश आएगा तो आपका एम्प्लॉयमेंट जनरेट होगा, प्रोडक्शन होगा, देश की जीडीपी बढ़ेगी, सब चीज़ें हमारे देश में बेटर होंगी, एक्सपोर्ट भी बढ़ेगा और हर दृष्टि से फॉरेन इन्वेस्टमेंट जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट माना जाता है किसी भी कंट्री के लिए, है ना। अगला है गवर्नमेंट ने कहा उड़ान के बारे में, expansion of existing airports and comprehensive development of new airports under Udan. Udan एक स्कीम है जो 27 अप्रैल 2017 को लॉन्च हुआ था। इसमें क्या कहा गया था, इसका फुल फॉर्म है उड़ान का, उड़े देश का आम नागरिक। यानी देश के जो टीयर टू सिटीज हैं, मतलब टीयर वन जो बड़े बड़े दिल्ली, मुंबई, चेन्नई और नेशनल कैपिटल, स्टेट कैपिटल वगैरह जो हैं वो सारे टीयर वन में आते हैं, और टीयर टू छोटे शहर जो होते हैं और टीयर थ्री, तो टीयर टू और टीयर थ्री शहरों में, टाउन्स में कनेक्टिविटी बढ़ाना और उसके लिए रेलवे की, सॉरी, एयरलाइंस की सर्विसेज को प्रमोट करना उड़ान का था। इसमें कहा गया था हवाई चप्पल वाले भी हवाई यात्रा कर सकते हैं, है ना। इसके अंतर्गत गवर्नमेंट ने ना कई सारे स्कीम दिए हैं और देश चाह रहा है कि भाई देश में एयर कनेक्टिविटी बहुत बढ़े, जिससे कि लोगों का एक जगह से मूवमेंट जो है बढ़ेगा तो डेफिनेटली economy इंप्रूव होगी। तो नए नए एयरपोर्ट्स बढ़ाने की बात की गई है। और डेफिनेटली जब कम्प्लीमेंट सप्लीमेंट्री बजट आएगा और गवर्नमेंट अगर आती है ये डेफिनेटली, तो उस पर और गवर्नमेंट काम करेगी, स्कीम्स वगैरह लॉन्च करेगी। Promotion of urban Infrastruc transformation, metro rail and Namo Bharat. Urban infrastructure के लिए अपने देश में बड़े बड़े महानगरों में जाम की बड़ी समस्या है, प्राइवेट व्हीकल्स बहुत चलते हैं, पब्लिक ट्रांसपोर्ट कम है। दिल्ली जैसे शहरों में इतनी मेट्रो का जाल बिछा है फिर भी बड़ी प्रॉब्लम है। इसलिए गवर्नमेंट लगातार चाह रही है कि और शहरों में भी, दिल्ली जैसे शहरों में, बाकी शहरों में जितना मेट्रो की कनेक्टिविटी बढ़े उतने ही ज़्यादा लोग प्राइवेट व्हीकल्स का कम यूज़ करेंगे और जाम्स वगैरह और बाकी समस्याएं जो हैं वो सब कम हो जाएगी। इसके लिए मेट्रो पर काम किया जा रहा है और साथ साथ नमो भारत, नमो भारत एक, अ, अ, स्पेशल कॉरिडोर है ट्रेन का जो कि 19 अक्टूबर 2023 को शुरू हुआ। पहले नाम इसका रैपिड एक्स था, रैपिड ट्रेन जो था जो कि दिल्ली में मेरठ टू गाजियाबाद, मेरठ टू दिल्ली शुरू किया गया है और इसको आर आर टी एस कहते हैं, रीजनल रैपिड ट्रांजिट, है ना। ये सिस्टम है R R T S, regional Regional rapid transit transit system RRTS. Namo Bharat पहले रैपिड इसके नाम से था, अब इसको नमो भारत का नाम दिया गया है, जिससे कि एक जगह से दूसरे जाने के लिए, एक तो मेट्रो है शहर के अंदर चलता है, और ये क्या होंगे, एक छोटा शहर को उसके सटे हुए शहर से जोड़ना, जैसे दिल्ली और मेरठ को जोड़ना, आगे दिल्ली और किसी और हरियाणा के शहर को जोड़ना, सोनीपत, करनाल, ऐसे आपके जहाँ रहते होंगे, जहाँ से वीडियो देख रहे होंगे, उन शहरों को भी एक शहर से दूसरे शहर को जोड़ना, छोटे शहरों को। इसमें रैपिड मेट्रो जो है, रैपिड ट्रेन जो है चल रही है। इसके लिए भी गवर्नमेंट ने कहा है कि हम उसको लगातार प्रमोट कर रहे हैं। इसके बाद बात की गई है इंक्लूसिव डेवलपमेंट की। क्या मतलब होता है डेवलपमेंट का? समावेशी विकास का, यानी कि देश के सभी वर्गों का सभी प्रकार से विकास करना, development of all in every aspect of life. और इसके लिए इस इंपॉर्टेंट बात की गई इसमें कि एक प्रोग्राम लॉन्च हुआ था, aspirational district programme ADP, to assist states in faster development and employment generation. क्या है ये aspirational development district programme जो है एडीपी, ये शुरू हुआ था 2018 में। 2018 में इसमें क्या किया गया था कि देश के जो सबसे, हिंदी में कहते हैं महत्वाकांक्षी जिला कार्यक्रम, महत्वाकांक्षी जिले कौन होते हैं, स्पेशल डिस्ट्रिक्ट कौन होते हैं, जहां पर ज़्यादा समस्याएं हैं, जिन जिलों में हेल्थ की, एजुकेशन की, क्लीन ड्रिंकिंग वाटर की कई समस्याएं हैं, उनको गवर्नमेंट ने पॉइंट किया था 18 में एडीपी के थ्रू, और उनको ऐसे जिलों की संख्या 112 थी। 28 स्टेट्स में 112 ऐसे जिले थे जिनको एडीपी कहा गया था, जिनमें समस्याएं ज़्यादा थी और उन समस्याओं को दूर करने के लिए पॉवर्टी ज़्यादा हो, अनएम्प्लॉयमेंट ज़्यादा हो, हेल्थ इश्यूज हो, एजुकेशन इश्यूज हो, क्लीन ड्रिंकिंग वाटर हो, इलेक्ट्रिसिटी प्रॉब्लम हो, हर टाइप की प्रॉब्लम ज़्यादा है। और उन जिलों में गवर्नमेंट ने स्पेशल स्कीम के थ्रू उन डिस्ट्रिक्ट की कंडीशन को इम्प्रूव करने के लिए प्रोग्राम शुरू किया गया था। इस बार भी कहा गया है कि स्टेट के साथ हम असिस्ट करेंगे, स्टेट को हम सहयोग देंगे और उन एडीपी की कंडीशन जल्दी जल्दी बेहतर करने की कोशिश करेंगे, खासकर एम्प्लॉयमेंट जनरेशन में, क्योंकि एम्प्लॉयमेंट अगर आएगा ना तो आपकी अनेक समस्याएं दूर हो जाएंगी। एम्प्लॉयमेंट सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है। अगला कहा गया development of the east to make the eastern region and its people powerful driver of the India's growth. Development of east, east जो माना जाता है पूर्वी राज्य जो इंडिया के हैं, वो कंपेरेटिवली तुलनात्मक रूप से थोड़े से बैकवर्ड हैं और थोड़े पिछड़े हुए हैं। उन स्टेट्स को और बेटर करने के लिए गवर्नमेंट ने कहा है कि हम उनको बेटर करेंगे। Additional two crore houses targeted to next five year under PM Awas Yojana Gramin. PM Awas Yojana जो है, प्रधानमंत्री आवास योजना, ग्रामीण के लिए भी है, अर्बन के लिए भी है। पहले इंदिरा आवास योजना था, बाद में इसका नाम बदलता गया बार बार, और अब जो फर्स्ट अप्रैल 2016 को इसका नाम जो है कर दिया गया पीएम आवास योजना ग्रामीण, यानी रूरल एरिया के लिए, और रूरल एरिया के लिए, है ना। उसमें हमने 2 करोड़ एडिशनल हाउसेज वगैरह दिया है। Housing for middle class scheme to be launch to promote the middle class to buy build their own houses, यानी गवर्नमेंट लोन भी दिला रही है, अ, मिडिल क्लास फैमिली को और जो, अ, अ, मकान खरीदना चाहते हैं ताकि वो अपना ओन बिल्डिंग परचेज कर सके, ओन मकान परचेज कर सकते हैं। More medical college will be set up utilising the existing hospital infrastructure, है ना। और ज़्यादा मेडिकल कॉलेज की बड़ी डिमांड इंडिया में है और पर जो पॉपुलेशन पर जो पर लाख जो डॉक्टर्स के अवेलेबल हैं, हॉस्पिटल अवेलेबल हैं, उनकी संख्या जो डेवलपिंग नेशन से, डेवलप तो छोड़ दो, डेवलपिंग नेशन से ही बहुत कम है। इसलिए हमें हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर को और इम्प्रूव करना होगा और इसके लिए भी गवर्नमेंट काम कर रही है। ओके, अगला है सर्वाइकल कैंसर। सर्वाइकल कैंसर महिलाओं में, वीमेन में एक बड़ा ही सीरियस इशू है और इसके लिए भी गवर्नमेंट ने सर्वाइकल कैंसर को स्पेशली गर्ल्स में 9 टू 14 ईयर एज ग्रुप के बच्चों में ही ये वैक्सीन दे करके इस फ्यूचर में कैंसर ना हो, इसके लिए गवर्नमेंट ने काम किया है। इसके बाद maternal child and health care, जो मदर होती हैं, चाहे प्रेग्नेंट लेडी हो, चाहे जन्म देने के बाद जो माँ की कंडीशन होती है, उनके लिए भी various scheme to be brought under one comprehensive programme for synergy in implementation, यानी इनके लिए भी कई सारे प्रोग्राम्स किए जा रहे हैं। अपग्रेडेशन ऑफ आंगनवाड़ी सेंटर्स, सक्षम Anganwadi Poshan 2 will be expedited for improved nutrition delivery, early childhood care and development. यानी इसमें भी गवर्नमेंट ने सक्षम आंगनवाड़ी एंड पोषण टू, टू पॉइंट ओ, ये क्या है? ये शुरू किया गया था फिनेंशियल ईयर 2021-22 में, सक्षम आंगनवाड़ी पोषण 2। पोषण का मतलब क्या होता है जानते होंगे आप लोग। पोषण जो है कई वर्डों को मिलाकर बनाया गया है। PM over, overarching scheme for holistic nourishment, यानी बच्चे को या प्रेग्नेंट वुमेन को या मैटरनिटी का, आ, जो मदर चल रही है उस एज में, उस, आ, पीरियड में, उनको एक होलिस्टिक हर प्रकार से एक नरिशमेंट करना, उनको फूड वगैरह, हेल्थ चीज़ें वगैरह प्रोवाइड करना, है ना। सो ये स्कीम शुरू हुआ था सक्षम आंगनबाड़ी और पोषण 1 को मिला करके शुरू किया गया था ये पोषण 2। इसमें कई सारे स्कीम थे, इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट स्कीम और फिर, आ, पोषण 1 को मिला करके बनाया गया prime minister overarching scheme for the holistic nourishment, इसका फुल फॉर्म है पोषण का। ये ministry of women and child affair, child, डेवलपमेंट के अंदर आता है। ये totally central sorry centrally sponsor scheme है, यानी सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट दोनों इसमें कंट्रीब्यूट करते हैं। इसके थ्रू भी हम वुमेन का चाइल्डहुड का डेवलपमेंट करेंगे, उनका केयर करेंगे, बात गवर्नमेंट ने कहा। उसके बाद कहा U-WIN, U-WIN platform will be rolled out for the managing immunization and the intensified efforts for mission Indradhanush, है ना। इंद्रधनुष था वैक्सीनेशन का प्रोग्राम है ये, जिसमें लोगों को वैक्सीन देने के लिए किया गया। ये बेसिकली अनऑर्गेनाइज्ड वर्कर के लिए एक यूविन दोनों हैं। यूविन एक ऐप है जो कि आपको वैक्सीनेशन प्रोग्राम को बताता है, और यूविन एक ऐप है जो कि एक अनऑर्गेनाइज सेक्टर में जो वर्कर काम कर रहे हैं उनका आइडेंटिफिकेशन नंबर है, दोनों होते हैं। तो यहाँ पर जो किया गया है, इंद्रधनुष जो स्कीम है वैक्सीनेशन के लिए, उसके अंदर आपको सारी चीज़ें वैक्सीन मिलेंगे और उसके चलते अपने हेल्थ को इम्प्रूव कर पाएंगे। Expansion of Ayushman Bharat scheme to all ASHA worker, anganwadi workers and helpers. क्या है ये? ये है आपका आंगनबाड़ी, आंगनबाड़ी सॉरी सॉरी आयुष्मान भारत, आयुष्मान भारत स्कीम सुना होगा ना आप लोगों ने। आयुष्मान भारत शुरू हुआ था 2018 में, है ना। और ये जो आशा है ये क्या है? एक्रेडिटेड सोशल हेल्थ एक्टिविस्ट। ये गांव में, शहरों में भी ये जो प्राइमरी हेल्थ सेंटर होते हैं उनसे जुड़ी होती हैं और ये गांव में प्रेग्नेंट लेडी को, बच्चों को कई प्रकार के हेल्थ इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करती हैं। तो इनको भी आंगनबाड़ी से जोड़ करके इनको और ज़्यादा जो कि काम कर सके सोसाइटी में, गांव में, विलेज में काम कर सके, इनके लिए भी गवर्नमेंट ने एक्सटेंशन किया है जिससे कि कंट्री में चीज़ें हो सके। ओके, उसके बाद ये थोड़ा सा लंबा वीडियो हो रहा है, लेकिन मैं इसमें कंप्लीट कर देता हूँ टॉपिक को, क्योंकि फिर अलग से वीडियो देने का कोई सेंस मुझे बनता नहीं है, है ना। इसके बाद एग्रीकल्चर एंड फूड प्रोसेसिंग, इस पे भी काम किया गया है। Promoting private and public investment in post harvest activities like aggregation, modern storage, efficient supply chain, primary and secondary processing and marketing and branding. Government ने एग्रीकल्चर सेक्टर को और फूड प्रोसेसिंग को और बेटर करने के लिए बात की है। और अपने यहाँ हार्वेस्टिंग से पहले और हार्वेस्टिंग के बाद दोनों में प्रॉब्लम है। हार्वेस्टिंग के पहले प्रॉब्लम तो है ही, कई टाइप के नेचुरल कैलामिटीज़ हैं, कई टाइप के क्रॉप जो है ख़राब हो जाता है उसकी प्रॉब्लम है, लेकिन हार्वेस्टिंग के बाद भी उनको सही से रखना, स्टोर करना और उनको एक जगह से दूसरे जगह पहुंचाना भी बहुत बड़ी समस्या है। इसके लिए गवर्नमेंट ने कई प्रकार के प्रोसेसिंग और मार्केटिंग जो है करने की स्ट्रेटजी बनाई है और उस पर अभी कई सारे काम किए गए हैं, चाहे पीएमसी आया था बहुत पहले, फिर ई नाम आया, ई रकम आया, और लगातार अभी देखते हैं फार्मर प्रोटेस्ट चल रहा है, लेकिन साथ साथ गवर्नमेंट लगातार इस पर भी काम कर रही है जिससे कि एग्रीकल्चर के प्रोडक्ट्स जो हैं, प्रोड्यूस जो हैं, उनको सही से स्टोर किया जा सके और सही से वेस्टेज बहुत अपने कंट्री में लाखों करोड़ के एग्रीकल्चर प्रोड्यूस, फ्रूट्स, वेजिटेबल सब क्या होते हैं, अपने यहाँ वेस्ट हो जाते हैं, है ना। इस पे काम किया। Application of nano DAP various crops will be expanded in all agro climatic zones. Nano DAP, DAP मतलब डाई अमोनिया फॉस्फेट, है ना। सो इसके लिए गवर्नमेंट काम कर रही है जिससे कि ये इसको डेवलप कर रहा है जिससे कि एग्रीकल्चर क्लाइमेट बेटर रह सके। और सॉरी, हम लोग ज़्यादा जब सब्सिडी का, सॉरी फर्टिलाइज़र का यूज़ करते हैं ना, उससे बहुत सारी प्रॉब्लम हमारे कंट्री में होती है। सॉइल की फर्टिलिटी कमज़ोर हो रही है, कई इशूज़ हो रहे हैं, इन्वायरमेंट पर निगेटिव इशू पड़ रहा है, जो एग्रीकल्चर प्रोड्यूस हो रहे हैं ज़्यादा फर्टिलाइज़र के चलते कई सारे हेल्थ इशूज़ हो रहे हैं, तो हम नैनो डीओपी लाकर उनको ठीक करने की कोशिश कर रहे हैं। अगला है आत्मनिर्भर ऑयल सीड अभियान। हम लोग ऑयल में जो एडेबल ऑयल है, खाने वाले तेल हैं, उनमें भी आत्मनिर्भर नहीं है, बहुत इंपोर्ट करना पड़ता है। उसके लिए भी गवर्नमेंट ने कहा है to be formulated to achieve the Atmanirbhar for the oil seeds, यानी ऑयल सीड्स को आत्मनिर्भर बनाने के लिए भी हमें काम करना पड़ेगा। इसके बाद कहा गया है comprehensive programme for dairy development to be formulated to control foot and mouth disease and increase the productivity of milk animals. देखो अपने देश में एनिमल्स के नंबर में हम बहुत आगे हैं, एनिमल्स के प्रोड्यूस में, प्रोडक्शन में, मिल्क में इंडिया वर्ल्ड में लार्जेस्ट है, लेकिन जो प्रोडक्टिविटी है यानी पर काउ पर बफेलो जो प्रोडक्शन है उसमें बहुत हम कमज़ोर हैं, क्योंकि हमारे उस क्वालिटी के काउ बफेलो नहीं है जो कि फॉरेन में डेनमार्क, स्वीडन, स्विट्जरलैंड, नॉर्वे इन कंट्रियों में है। तो हमारे यहाँ प्रोडक्शन ज़्यादा है क्योंकि नंबर ज़्यादा है, लेकिन उतने नंबर से अब और कंट्री बहुत ज़्यादा प्रोड्यूस कर सकते हैं और हम फॉरेन में एक्सपोर्ट भी कर सकते हैं, है ना। तो डेफिनेटली इसे हमें और बेटर करने के लिए कुछ ज़रूरतें हैं जो कि गवर्नमेंट ने यहाँ पे कहा है कि हम आ, करेंगे, है ना। इसके बाद step, stepping up the implementation of Pradhan Mantri Matsya Sampada Yojana. Pradhan Mantri Matsya Sampada Yojana ये सितंबर 2020 में शुरू की गई थी। मत्स्य मतलब फिश, फिशरी सेक्टर के लिए, है ना। ये दोनों स्कीम है, सेंट्रल सेक्टर स्कीम है और सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है, यानी कई जगह सेंट्रल गवर्नमेंट खुद ही करती है और कई जगह सेंट्रल स्टेट दोनों मिलकर काम करते हैं, है ना। इसका प्रोजेक्ट क्या, इसका वो क्या है कि इंडिया को फिशरी प्रोडक्ट में बढ़ाना, जिससे कि हम और ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट जनरेट कर सकें और देश के जीडीपी को बढ़ा सकें।
To acquire productivity, double exports and generate more employment opportunity in 5 integrated aqua park to be set up. 5 integrated aqua park set किए जाएंगे जहां पे हम ज़्यादा फिशरी के प्रोडक्शन को बढ़ा रहे हैं। उसके बाद promoting blue economy 2.0, a scheme for the restoration and the adoption of measure and coastal aquaculture and mariculture with integrated and multi-sectoral approach will be launched. Blue economy, blue economy मतलब होता है ओशियन से, समुद्र से जब हम कोई मिनरल्स और चीज़ें प्रोड्यूस करते हैं उसको, उसका ज़्यादा ज़्यादा यूज करना, ओशियन का यानी कि समुद्र का, सी का ज़्यादा यूज करना। और अपना इंडिया जो है कई तरीके से, मतलब तीन मान लो तीन एरिया से क्या है पूरा Indian Ocean, Bay of Bengal सब आते हैं अब, है ना, लेकिन हम उसका बहुत नर्चर नहीं कर पा रहे हैं। तो हमें उसमें भी गवर्नमेंट ने कहा है कि हम उसका बेटर नर्चर करके हम ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट भी जनरेट करेंगे और साथ साथ हम प्रोडक्शन भी करेंगे, जीडीपी बढ़ाएंगे। तो ये पूरा एग्रीकल्चर फूड प्रोसेसिंग में गवर्नमेंट ने बातें हमें बताई है। इसके बाद आता है टूरिज्म सेक्टर। देखो इंडिया एक ऐसा देश है जहाँ पे बड़ी पॉसिबिलिटी टूरिज्म की है और टूरिज्म से डायरेक्टली क्या होता है, हमारे पास पैसे आते हैं, यानी हमारे कंट्री के ग्रोथ में टूरिज्म का बहुत महत्वपूर्ण स्थान है। लेकिन दुर्भाग्यवश अनफॉर्चुनेटली हम उसका बेनिफिट नहीं ले पा रहे हैं, ये एक सीरियस कंसर्न हमारे लिए रहा है। तो डेफिनेटली टूरिज्म को और प्रमोट करने के लिए हमें कई सारे काम करने होंगे, है ना। सो गवर्नमेंट ने क्या किया, states will be encouraged to take up comprehensive development of iconic tourist centre, branding and marketing them at global scale. States को गवर्नमेंट क्या करेगी, प्रमोट करेगी, जिससे कि वो इंडिया में different kind of, different kind of, uh, setup कर सकें, इंडिया में डिफरेंट काइंड ऑफ, uh, uh, और ग्लोबल लेवल पे अपने स्टेट के कुछ प्लेसेस को, टूरिस्ट प्लेस को, टूरिस्ट सेंटर को प्रमोट करें, वहाँ पर डेवलपमेंट करें, ताकि फॉरेन से भी और इंडिया के अंदर से भी टूरिस्ट वहाँ पे आएँ और वहाँ पर, अ, economy में डेफिनेटली टूरिस्ट होगा, टूरिज्म आएगा तो पैसा आएगा। आप देखो राम मंदिर अयोध्या में बना और उसके बाद कितने टूरिस्ट आ रहे हैं, कितना economy बूस्ट हो रही है उस जगह की, और फॉरेन टूरिस्ट भी आएंगे, पूरा इंडिया का, पूरे, अ, economy का बूस्टअप होगा उसमें। ओके, a framework for rating the center based quality of facilities and service will be established, है ना, एक पूरा सिस्टम चाह रहे हैं बनाना जिससे कि हमारा डेवलपमेंट बेटर वे में हो सके। उसके बाद long term interest free loans will be provided to states for financing such development of the matching basis. States को सेंट्रल गवर्नमेंट क्या करेगी, उनको फंडिंग भी करेगी, शॉर्ट टर्म, अ, कम रेट ऑफ इंटरेस्ट पे लोन देगी, उनको फाइनेंशियल असिस्ट करेगी जिससे कि वो इन चीज़ों में काम कर सके। ठीक है। Projects for port connectivity, tourism infrastructure and amenities will be taken up for the islands including Lakshadweep. अभी लक्षद्वीप कैसे देखा होगा आप लोगों ने, पीएम मोदी के ट्वीट से कितना बड़ा पूरी दुनिया में इशूज हो गया, मालदीव के साथ हमारा कई डिस्प्यूट हो गया है। हमारे यहाँ, हमारे यहाँ लक्षद्वीप में, अंडमान निकोबार में कई पॉसिबिलिटीज़ है टूरिज्म का, लेकिन हम उसको प्रमोट नहीं कर पा रहे हैं। अगर हम उसको प्रमोट करें तो डेफिनेटली, और गवर्नमेंट कर रही है प्रमोट करें, डेफिनेटली पूरे वर्ल्ड में हमारी चीज़ें बेटर हो जाएगी, है ना। इसके बाद कुछ अदर्स मेजर किए गए हैं जो कि बता दूं मैं, to enhance the target for Lakhpati Didi from 2 crore to 3 crore. Lakhpati Didi क्या है कि एक स्कीम है जो कि, अ, refers to women members of self help group who earn a sustainable income of at least rupees 1 lakh per annum per household. एक स्कीम है जिसके अंदर कहता है कि लखपति दीदी वो होती हैं जो कि 1 लाख रुपए पर एनम अर्न कर रही हैं, है ना। तो सेल्फ हेल्प ग्रुप के थ्रू काम कर रही हैं और अपने इनकम जनरेट कर रही हैं। तो गवर्नमेंट ने ये स्कीम जो है, अ, राजस्थान जो स्टेट है वो पहला स्टेट था जिसने शुरू किया था 23 दिसंबर 2023 को, है ना। और इसमें वुमेन को ट्रेनिंग देना, उनका स्किल डेवलपमेंट करना, जिससे कि पर एनम कम से कम 1 लाख रुपए मंथली, यानी करीब एट नाइन थाउजेंड रुपीज़ जो मंथली अर्न कर सके और एनुअली 1 लाख अर्न कर सके। क्योंकि अगर वुमेन का इकोनॉमिक एम्पावरमेंट होगा ना तो डेफिनेटली वो काफ़ी बेटर रहेगा, है ना। अगला है प्रमोटिंग रिसर्च एंड इनोवेशन। देखो अपने कंट्री में हर चीज़ों में रिसर्च वगैरह पैसा हम बहुत कम खर्चा करते हैं, और रिसर्च किसी भी चीज़ के लिए, कोई प्रोडक्ट करना हो, कोई भी चीज़ करना हो, आप देखो ना फॉरेन ब्रांड कितने अच्छे होते हैं, मतलब ऐसे नहीं अच्छे, लेकिन क्यों रिसर्च बहुत करते हैं वो लोग, और इसीलिए हमेशा हम फॉरेन ब्रांड को इंडियन ब्रांड पे ज़्यादा इंपॉर्टेंस देते हैं। हर चीज़ों में फॉरेन चीज़ों में खरीदते हैं, क्यों? They invest a lot of money in the, uh, research and development. अपने यहाँ वो नहीं हो पाता है, उसे हमें करने की ज़रूरत है। A corpus of rupee 1 lakh crore will be established with 5 year interest free loan. इसमें गवर्नमेंट रिसर्च एंड डेवलपमेंट के लिए 1 लाख करोड़ का कॉर्पस बना रही है, जो इंटरेस्ट फ्री लोन दिया जाएगा जो भी रिसर्च और डेवलपमेंट करना चाहते हैं उनके लिए। A new scheme will be launched for strengthening deep tech technology for defense purpose and expediting the Atmanirbhar Bharat. आज लगातार हम आत्मनिर्भर भारत की बात करते हैं, यानी कि आत्मनिर्भरता की बात करते हैं। डिफेंस सेक्टर में, हर सेक्टर में हम लोग चाह रहे हैं कि हमारा कंट्री जो है एक डेवलप आत्मनिर्भर हो जाए, हमें दूसरे पर डिपेंड न रहना पड़े। इसके लिए गवर्नमेंट ने इतना बड़ा फंड क्रिएट किया है। इसके बाद reforms in the state for Viksit Bharat, जो कि हमें 2047 तक अचीव करना है, इसलिए स्टेट्स में भी रिफॉर्म किए जा रहे हैं। A provision of 75,000 crore rupees as 50 year interest free loan is proposed in support milestone linked performed by the state government. Government जो है, सेंट्रल गवर्नमेंट जो है, स्टेट गवर्नमेंट को भी 75,000 करोड़ का 50 सालों के लिए, 50 ईयर के लिए लोन इंटरेस्ट फ्री देने कह रही है कि आप अपने यहाँ डेवलपमेंट कीजिए, चाहे इंफ्रा का चाहे अदर चीज़ों का, जिससे कि इंडिया जल्दी से डेवलप कंट्री हो जाए। जब तक स्टेट डेवलप नहीं होंगे तब तक कंट्री कैसे डेवलप होगा, क्योंकि स्टेट्स मिलकर ही कंट्री बनते हैं। हमारे कंट्री में तो कई सारे स्टेट्स हैं और उस सबको डेवलप करने के लिए गवर्नमेंट का आपको हम लोन देंगे, चिंता मत कीजिए, इंटरेस्ट फ्री देंगे, आप काम कीजिए और जिससे कि हमारा कंट्री डेवलप कंट्री हो जाए। Addressing societal challenges, a high power committee will be formed to address challenges to the fast population growth and demographic changes and achieve the goal of Viksit Bharat. एक गवर्नमेंट ने कहा कि सोशल चैलेंज है क्या, पॉपुलेशन का बहुत तेजी से इंक्रीज होना है ना, और उसको रोकने के लिए हम एक कमेटी बना रहे हैं जिसको वो बताएगा कि कैसे कम किया जाए, लोगों को अवेयर करना, क्योंकि बहुत ज़्यादा पॉपुलेशन जो है हमारे विकसित भारत यानी डेवलप्ड इंडिया के चक, अ, अ, गोल को अचीव करने में कहीं ना कहीं प्रमोट प्रॉब्लम क्रिएट करेगा। देख ही रहे हो हमारे कंट्री का जो पॉपुलेशन है, largest populous country in the world हो गया, दुनिया की सबसे, अ, अधिक जनसंख्या वाला देश हो गया। तो कहीं ना कहीं ये चीज़ें जो हैं हमें ठीक करना होगा। विकसित भारत के लिए एक ऑब्स्टेकल है, एक आपके लिए एक लिमिटेशन है, इसको ठीक करना होगा। इसके लिए भी कमेटी बना करके हम इसको कंट्रोल करेंगे। तो इस वीडियो में हमने पार्ट ए को फिनिश कर दिया। यहाँ तक आपका पार्ट ए था जो गवर्नमेंट के स्कीम्स, प्रोग्राम, पॉलिसीज बताई गई और उसमें ये कहा गया कि हमें क्या-क्या करना है और हमने क्या-क्या किया है, क्या-क्या अचीवमेंट किया, कुछ फ्यूचर के स्ट्रेटजी बताई गई है। फ्यूचर की कम बताई गई क्योंकि interim budget है। अगले बजट में, अगले वीडियो में हम लोग पार्ट बी की बात करेंगे और पार्ट बी यानी उसमें बहुत कम प्रपोजल है क्योंकि 3 मंथ का है ये interim budget है, इसलिए कम प्रपोजल है। एक वीडियो में टॉपिक खत्म हो जाएगा, है ना। तो उम्मीद करता हूँ जो फैक्ट, जो चीज़ें बता रहा हूँ ये आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बड़ा बेनिफिशियल होगा और आप एग्जाम में इसका फ़ायदा उठा पाएंगे। So thank you, thank you for watching this video, thank you. अगले वीडियो में फिर मुलाकात होगी इसके पार्ट बी के टॉपिक के साथ। Thank you.